इसके पहले क्लास नाइन में आपसे ये प्रश्न किया गया था, जी आर संतोष के चित्रों के बारे में गलत कथन का चयन कीजिए। तो यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन बी, अमूर्त या प्रतिनिधित्व दोनों नहीं थे। ठीक है, जी आर संतोष से जुड़ी थोड़ी सी जानकारी ले लेते हैं। तो जी आर संतोष एक तांत्रिक चित्रकार के रूप में चर्चित रहे और इनका पूरा नाम क्या था, तो याद रखिएगा गुलाम गुलाम रसूल। ठीक है, गुलाम रसूल इनका पूरा नाम था, गुलाम रसूल संतोष। ठीक, ये एक तांत्रिक चित्रकार के रूप में चर्चित रहे। यहाँ पर राइट आंसर इस प्रश्न का बी हो जाएगा। और आप लोग याद रखेंगे कि ये कश्मीर के चित्रकार थे। ठीक है, कश्मीर के चित्रकार थे, तांत्रिक चित्रकार थे, पूरा नाम गुलाम रसूल संतोष था और यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। हेलो दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shivani art classes पे, जहाँ आप डेली आर्ट एग्जाम की प्रिपरेशन करते हैं। और इस समय कला सेलेक्शन सीरीज चलाई गई है जिसमें आपको डेली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराए जा रहे हैं। तो बिल्कुल भी क्लास को मिस मत करिएगा, लास्ट तक सभी प्रश्न देखिए और सभी क्वेश्चन का आंसर भी करें। साथ के साथ आप इन क्वेश्चन को नोट करते हुए चल सकते हैं। ठीक है, एग्जाम टाइम में आपके लिए ये रिवीजन का कार्य करेंगे। तो चलिए आज की क्लास को भी शुरू करते हुए प्रश्न देखते हैं। ठीक है, पहला प्रश्न लेते हैं। यहाँ पर चैनल पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लेंगे। इसके अलावा बेल आइकन को भी आप लोग प्रेस कर ले, तभी आपको क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा। क्लास को सभी लोग शेयर करेंगे, बीच में कुछ भी नहीं कहना है, लेकिन अभी स्टार्टिंग में ही बोला जा रहा है कि क्लास को सभी लोग शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा अगर अच्छा लगे तो। तो चलिए तैयारी की ओर एक कदम और सफलता की ओर चलते हैं। आज का हमारा यहाँ पर जो क्वेश्चन है देखेंगे, सबसे पहले आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है जी आर संतोष थे। ठीक है, अभी मैंने बताया तो जी आर संतोष क्या थे, फटाफट सभी लोग आंसर दे देंगे। चित्रकार थे, मूर्तिकार थे, छापाकार थे या फिर संगीतकार थे। जी आर संतोष जिनका पूरा नाम गुलाम रसूल संतोष है, ये एक तांत्रिक चित्रकार थे। तो यहाँ पर आपका इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। ठीक है, ए आंसर जिन्होंने किया है बिल्कुल राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न यहाँ देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उस चित्रकार को पहचानिए जो कश्मीर में पला बढ़ा और जिसने हमेशा स्त्री पुरुष के यौन समागम को अभिव्यक्त किया है। तो क्वेश्चन को पढ़ते हुए इतनी तैयारी कर लीजिए कि एग्जाम में जैसे ही आपने क्वेश्चन देखा और आंसर आपके माइंड में आ जाना चाहिए। ऑप्शन है पारितोष सेन, लालू प्रसाद शाह, जी आर संतोष, जयराम पटेल। ठीक है, चैनल को आप लोग सब्सक्राइब जरूर कर लें क्योंकि आगे भी बहुत बेहतरीन क्वेश्चन कराए जाएंगे, आपके क्वेश्चन मिस ना हो इसलिए आप सब्सक्राइब कर घंटी के बटन को क्लिक जरूर करेंगे। तो यहाँ पर इस प्रश्न का आंसर भी देंगे। उस चित्रकार को पहचानिए जो कश्मीर में पला बढ़ा और जिसने हमेशा स्त्री पुरुष के यौन समागम को अभिव्यक्त किया है। राइट आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन सी, जी आर संतोष। ठीक है, जिन्होंने सी आंसर दिया बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न यहाँ देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आप सभी के सामने, आंसर करेंगे हेनरी मूर कहाँ के निवासी थे? ऑप्शन है England, America, Australia, Africa. Henry Moore कहाँ के निवासी थे? जल्दी जल्दी सभी लोग कमेंट सेक्शन में लिख देंगे हेनरी मूर कहाँ के निवासी थे। तो यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर होगा option A England. Henry Moore जो थे ये इंग्लैंड के थे। ठीक है, और याद रखेंगे ये अति यथार्थवादी भी थे। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सबसे अधिक वर्षा कहाँ होती है? टिहरी गढ़वाल में, मासिनराम में, या फिर माथेरान में, या फिर लोनावाला में? भारत में सर्वाधिक वर्षा कहाँ होती है? राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा, जिन्होंने बी आंसर किया है बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी मासिनराम यानी कि मेघालय में, तो यहाँ पर सर्वाधिक वर्षा होती है। अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार किस लिए दिया गया? ऑप्शन है रमन प्रभाव, रमन विज्ञान, रमन रसायन, इनमें से कोई नहीं। सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार किस लिए दिया गया? राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन ए रमन प्रभाव। तो जिन्होंने ए आंसर किया है सभी का आंसर यहाँ बिल्कुल सही है। ठीक है, सीवी रमन को नोबेल पुरस्कार किस लिए दिया गया? रमन प्रभाव के लिए। राइट आंसर ए होगा। अगला प्रश्न यहाँ देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ है, भारतवर्ष में प्रकाशित पहला अखबार है? Indian Express, Hindustan Times, the Hindu, Bengal Gazette. Bharatvarsh में प्रकाशित पहला अखबार यहाँ पर कौन सा हो जाएगा? तो राइट आंसर होगा इस प्रश्न का सही उत्तर बिल्कुल हो जाएगा ऑप्शन डी बंगाल गजट। ठीक है, जेम्स अगस्त हिक्की के द्वारा कोलकाता से प्रकाशित किया गया था, याद रखेंगे, और कोलकाता में ही पहली छपाई मशीन की शुरुआत भी हुई थी। ठीक है, तो भारतवर्ष में प्रकाशित पहला अखबार हो जाएगा Bengal Gazette, James August Hicky के द्वारा ये प्रकाशित किया गया कोलकाता से। अगला प्रश्न यहाँ देखेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंजलि इला मेनन का जन्म स्थान है लखनऊ, दिल्ली, पश्चिम बंगाल, महाराष्ट्र। अंजलि इला मेनन, इनके विषय में आपको चैनल पे बहुत ही अच्छे तरीके से दिया गया है, तो वहाँ से आप वीडियो को देख के अपने नोट्स भी तैयार कर सकते हैं। अंजलि इला मेनन का जन्म स्थान कहाँ पर है आपको बताना है। सही उत्तर यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, पश्चिम बंगाल। ठीक है, सी आंसर देने वाले सभी स्टूडेंट का आंसर यहाँ पर सही है। अंजलि इला मेनन जो कि चित्रकला से संबंधित है और इनका जन्म कहाँ हुआ? पश्चिम बंगाल में। ये एक समकालीन चित्रकला की चित्रकार है, ये भी आप लोग याद रखेंगे, समकालीन है ये। इसके अलावा अंजलि इला मेनन की जो कृतियां हैं, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय, ठीक है, Peabody Essex museum, Chandigarh museum, the Asian art museum, San Francisco तथा जापान के संग्रहालय में संकलित है। ठीक है, अंजलि इला मेनन वान गॉग, मोदिग्लियानी, अमृता शेरगिल और एम एफ हुसैन से काफ़ी प्रभावित रही हैं। ठीक है, ज़्यादा जानकारी आप चैनल पर ले लीजिए वीडियो से। अगला प्रश्न यहाँ पर देखते हैं। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन राजकीय कला एवं शिल्प विद्यालय मद्रास का प्रधानाचार्य नहीं था? ऑप्शन है K C S Panikkar, Devi Prasad Roy Chowdhury, R Krishna Rao, Dinkar Kaushik. आपके चार कला महाविद्यालय हैं, इनके विषय में भी चैनल पे अलग-अलग वीडियो दिया गया है, तो वो भी आप वहां से देखिएगा। और इन कला महाविद्यालय में से निश्चित ही आपको प्रश्न एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो इस प्रश्न का उत्तर कीजिएगा, कौन राजकीय कला एवं शिल्प विद्यालय मद्रास का प्रधानाचार्य नहीं था? राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन डी, दिनकर कौशिक। ठीक है, दिनकर कौशिक जो थे ये मद्रास के प्रधानाचार्य नहीं थे, ये लखनऊ आर्ट स्कूल के प्रधानाचार्य रहे। आप लोग याद रखिएगा कि दिनकर कौशिक जो थे ये लखनऊ आर्ट स्कूल के प्रधानाचार्य रहे, जबकि देवी प्रसाद राय चौधरी, इसके अलावा के सी एस पन्निकर और आर कृष्ण राव ये राजकीय कला एवं शिल्प विद्यालय मद्रास के प्रधानाचार्य थे। ठीक है, देवी प्रसाद राय चौधरी जो थे इस विद्यालय के पहले भारतीय प्रधानाचार्य थे, ये भी आप लोग याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असंबद्ध बताइए, नागजी पटेल, शंखो चौधरी, महेंद्र पांड्या, ज्योति भट्ट। और सभी के विषय में चैनल पे वीडियो दिया गया है, तो असंबद्ध बताना है यहाँ पर आपको।
इन चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन अलग है, ठीक है, तो राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी। डी आंसर जिन्होंने किया है बिल्कुल सही है, ज्योति भट्ट, क्योंकि नागजी पटेल, शंखो चौधरी और महेंद्र पांड्या ये तीनों ही मूर्तिकार हैं, लेकिन ज्योति भट्ट क्या है, ये प्रिंट मेकिंग और ग्रामीण भारतीय संस्कृति के फोटोग्राफी के लिए जाने जाते हैं, ठीक है, तो ये स्पेशली प्रिंट मेकिंग के कलाकार हैं। अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंजलि इला मेनन इनमें से किससे संबंधित हैं? ऑप्शन है छापाकला, व्यंग्य चित्र, चित्रकला या फिर नृत्य कला। तो अंजलि इला मेनन जो कि पहले ही मैंने बता दिया है, आंसर आप लोग कर दिए होंगे, तो यहाँ पर बिल्कुल राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, चित्रकला से संबंधित हैं, ठीक है, और ये एक समकालीन कलाकार हैं। अगला प्रश्न यहाँ देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यूज़पेपर बंगाल गजट के संस्थापक का नाम यहाँ आपसे पूछा गया। ऑप्शन है David Ogilvy, James August, Wolsey B Palmer, A W Iyer. सभी का आंसर यहाँ बिल्कुल सही आना चाहिए, पहले भी ये डिस्कस किया जा चुका है। तो न्यूज़पेपर बंगाल गजट के संस्थापक कौन हो जाएंगे? राइट आंसर बी ऑप्शन जिन्होंने दिया है बिल्कुल सही है, जेम्स अगस्त हिकी, और ये कोलकाता से प्रकाशित हुआ। अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कोलकाता में पहली छपाई मशीन कब लगाई गई थी? ऑप्शन है 1600 ईस्वी में, 1700 ईस्वी, 80 ईस्वी में, 1820 ईस्वी में या फिर 1910 ईस्वी में। तो कोलकाता में पहली छपाई मशीन कब लगाई गई? तो यहाँ पर बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1780 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांट्रा पत्रिका के संपादक कौन थे? Rudi von Linden, H S Raza, J Swaminathan, Manohar Kaul. Contra पत्रिका के संपादक यहाँ पर कौन थे? आंसर करेंगे। तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी जे स्वामीनाथन, ठीक है, कांट्रा पत्रिका के संपादक कौन थे? जे स्वामीनाथन। सी आंसर यहाँ पर बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिनी घूमल प्रख्यात है पेंटिंग के लिए, मूर्ति के लिए, संस्थापन कला के लिए या फिर न्यू मीडिया आर्ट के लिए। तो रिनी घूमल किस लिए प्रख्यात हैं? ऑप्शन देखेंगे, आंसर यहाँ पर देंगे।
तो रीनी घूमल जो है ये पेंटिंग के लिए विख्यात थे। राइट आंसर ऑप्शन ए देने वाले सभी स्टूडेंट का आंसर यहाँ पर सही है। अगला प्रश्न यहाँ हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विवेकानंद रॉक टेम्पल कहाँ है? रामेश्वरम में, कोलकाता, चंडीगढ़ या फिर कन्याकुमारी। तो विवेकानंद रॉक टेम्पल कहाँ है आप सभी लोग जरूर जानते होंगे, घूमने भी गए होंगे। तो बिल्कुल यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी कन्याकुमारी। ठीक है, और 20 में से कितने क्वेश्चन आपके सही हो रहे हैं डेली आप कमेंट सेक्शन में बताया करें। अगला प्रश्न यहाँ पर देखेंगे। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कला के संदर्भ में कलम का पर्याय है लेखनी, कूची यानी कि ब्रश, शैली, उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो कला के संदर्भ में कलम का पर्याय यहाँ पर क्या होगा सही आंसर? बिल्कुल राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन सी शैली। ठीक है, सी, सी आंसर जिन्होंने किया है बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वी कुंजमणि कौन है? तबला वादक है, बांसुरी वादक है या फिर सरोद वादक है या इनमें से कोई नहीं। तो वी कुंजमणि कौन है? तबला वादक, बांसुरी वादक, सरोद वादक या इनमें से कोई नहीं। राइट आंसर बी जिन्होंने दिया है बिल्कुल सही हो जाएगा, बांसुरी वादक। तो वी कुंजमणि कौन है? बांसुरी वादक रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ढाई दिन का झोपड़ा, ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? अजमेर, अहमदाबाद, उदयपुर, जोधपुर। ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ पर स्थित है? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए अजमेर। ठीक है, ढाई दिन का झोपड़ा कहाँ है? अजमेर। ए आंसर यहाँ पर सही होगा। अगला प्रश्न देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राय कृष्ण दास संबंधित थे। ऑप्शन है cinema, new media of art, वास्तुकला, कला इतिहास। तो इस प्रश्न का आंसर कमेंट सेक्शन में आप लोग दीजिएगा और आज के ये प्रश्न कैसे रहे जरूर बताइएगा, क्लास कैसी लगी। इसके अलावा चैनल पे जो लोग नए जुड़े हों जल्दी से क्लास को सब्सक्राइब कर लेंगे। चैनल को Shivani art classes को सब्सक्राइब करते हुए सामने बने घंटी के बटन को क्लिक करेंगे तभी आपको हर एक क्लास का नोटिफिकेशन मिलेगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देंगे, लाइक कर देंगे और इसी तरह से Shivani art classes के साथ जुड़कर अपनी तैयारी और भी बेहतर बनाएंगे। क्लास में जुड़ने के लिए सभी लोगों का धन्यवाद। मिलते हैं अपनी अगली क्लास में।